बता दो ना हमरा के छोड़ल का जरूरी बा।
तो हे गाइस, अगर आप भी इस तरीके के वीडियो को बनाना चाहते हैं और दोस्तों इसी तरीके से सेम टू सेम एडिट करना चाहते हैं तो गाइस आज की इस वीडियो को कम्प्लीटली देखना है, क्योंकि दोस्तों आज की इस वीडियो में इस वीडियो का पूरा tutorial लेकर आया हूं। और दोस्तों जिस भी चीज़ की आपको ज़रूरत पड़ेगी, यानी जो भी मैं टेम्पलेट वगैरह जो भी यूज करूंगा उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां जाकर आप सिंपली डाउनलोड कर लेना। तो गाइस आइए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं और चलते हैं मोबाइल के स्क्रीन पर। तो हे गाइस, फाइनली हम लोग आ चुके अपने मोबाइल की स्क्रीन पर। और दोस्तों मोबाइल की स्क्रीन पर आने के बाद सिंपली आपको करना क्या है, Kinemaster एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। अगर आपके पास नहीं होगा तो प्ले स्टोर पे आपको आसानी से मिल जाएगा, वहाँ से जाकर आप सिंपली डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों जैसे आपका Kinemaster ओपन हो जाएगा तो दोस्तों यहाँ पर आपको न्यू प्रोजेक्ट का ऑप्शन आएगा, सिंपली आपको यहाँ पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको शॉर्ट वीडियो बनाना है तो नाइन पॉइंट सोलह रेशियो सिलेक्ट करना है और दोस्तों क्रिएट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों सिंपली आपको मीडिया पे क्लिक करना है और मीडिया में जाने के बाद दोस्तों यहाँ से आपको एक कोई भी ब्लैक स्क्रीन ले लेना है। तो दोस्तों इस तरीके से जो है मैंने ले लिया है। अब दोस्तों इसको कुछ इस तरीके से इस तरीके से थोड़ा मोड़ा बड़ा कर लेना है। तो दोस्तों जितना भी बड़ा आपका वीडियो रहेगा उस हिसाब से आप कर लेना। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट स्टेप में सिंपली आपको करना क्या है, यहाँ पर दोस्तों आपको लेयर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और दोस्तों मीडिया में जाना है। मीडिया में जाने के बाद दोस्तों जो भी Ring light है उसका दोस्तों इफेक्ट ले लेना है और दोस्तों इसका लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से जाकर आप सिंपली डाउनलोड कर लेना। तो दोस्तों यहाँ से मैं इसको ले लेता हूँ इस तरीके से। लेने के बाद दोस्तों सिंपली आपको करना क्या है, यहाँ से दोस्तों थोड़ा नीचे आना है। नीचे आने के बाद दोस्तों आपको स्प्लिट स्क्रीन का ऑप्शन दिखाई देगा, सिंपली आपको यहाँ पर टैप करना है और दोस्तों इसको फुल स्क्रीन कर लेना है इस तरीके से। तो दोस्तों ये जो है इस तरीके का हो जाएगा। अब दोस्तों सिंपली आपको करना क्या है, नेक्स्ट स्टेप में दोस्तों आपने जिस भी वीडियो को शूट किया है उसे दोस्तों ले लेना है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं अपना वीडियो को ले लेता हूँ इस तरीके से। दोस्तों इसके लिए आपको लेयर पर क्लिक करना है और दोस्तों मीडिया में जाना है। मीडिया में जाने के बाद यहाँ पर दोस्तों आपने जिस भी एप्लीकेशन से शूट किया होगा वहाँ पर दोस्तों आपको आ जाएगा। तो दोस्तों यहाँ से मैं उस वीडियो को ले लेता हूँ। तो दोस्तों ये वाली मेरी वीडियो थी और इस तरीके से आ चुकी है। अब दोस्तों सिंपली आपको करना क्या है, इसको दोस्तों इस तरीके से थोड़ा मोड़ा क्रॉप कर देते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर क्रॉपिंग का ऑप्शन है, सिंपली आपको यहाँ पर टैप करना है और इस तरीके से आपको थोड़ा मोड़ा क्रॉप कर लेना है और दोस्तों इसको जो है ऑन कर देना है। अब दोस्तों ये जो इस तरीके का हो जाएगा। अब दोस्तों सिंपली क्या करना है, वीडियो का जो भी पार्ट नहीं चाहिए, यानी कि दोस्तों जिस भी पार्ट को आपको बेकार लगता है इस तरीके से आपको कट कर देना है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको सिंपली कट करके दिखा कट करने के लिए सिंपली आपको करना क्या है, सिंपली दोस्तों आपको जहाँ भी कट करना है इस तरीके से लाइनिंग जो जा रही है उस दोस्तों लाइन पर सेम बराबर रख लेना है और दोस्तों इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको कैंची का ऑप्शन मिल जाएगा, सिंपली यहाँ पर क्लिक करना है।
दिखा देता हूँ।
और दोस्तों अगर लेफ्ट साइड का कट करना है तो इस हमें दोस्तों लेफ्ट साइड का कट करना है तो दोस्तों ट्रिम टू लेफ्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे और दोस्तों राइट का होगा तो ट्रिम टू राइट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। अब दोस्तों इस तरीके से जो है इसको इस तरीके से हम बढ़ा देंगे। बढ़ाने के बाद दोस्तों इसको जो है अब फुल स्क्रीन में हम ला देते हैं।
अब दोस्तों ये जो वीडियो है इसको दोस्तों फुल स्क्रीन करने के लिए सिंपली दोस्तों यहाँ पर आपको ऊपर लेके जाना है इस तरीके से और दोस्तों इसको इस तरीके से खींच देना है। तो गाइस ये जो है इस तरीके का हो जाएगा। दोस्तों सिंपली आपको करना क्या है, यहाँ पर दोस्तों जो ग्रीन कलर का बैकग्राउंड है उसको दोस्तों सिंपली आपको रिमूव करना है। उसके लिए दोस्तों सिंपली आपको करना क्या है, अपने वीडियो पे क्लिक करना है और वीडियो पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको क्रोमा के का ऑप्शन मिल जाएगा। सिंपली दोस्तों यहाँ पर आपको टैप करना है और इसको अनेबल कर देना है। तो गाइस ये जो है इसका बैकग्राउंड सिंपली रिमूव हो गया। अब दोस्तों अगर आपका बैकग्राउंड जो है अलग कलर का होगा तो सिंपली आपको की कलर पे सिलेक्ट करना है और आपका जिस भी कलर का बैकग्राउंड होगा उसे उस कलर को आपको चूज़ कर लेना है। तो दोस्तों इस तरीके से आपको अपने वीडियो का बैकग्राउंड को रिमूव कर लेना है। अब दोस्तों सिंपली करना है क्या, इस तरीके से आप थोड़ा आगे पीछे भी करके देख सकते हो कि कहाँ पर जो है बैकग्राउंड दिख रहा है। इस तरीके से आप जिस जैसे भी आपको अच्छा लगे इस तरीके से आपको कर लेना है। अब दोस्तों सिंपली करना क्या है, ये जो हमारा वीडियो है वो दोस्तों रेडी हो चुका है। तो इस वीडियो में सिंपली हमें सॉन्ग ऐड करना है। तो सॉन्ग ऐड करने के लिए सिंपली आपको ऑडियो पे क्लिक करना है और दोस्तों सॉन्ग में चले जाना है और जहाँ भी जो भी आपका सॉन्ग होगा इस तरीके से आपको ले लेना है। तो गाइस यहाँ पर मैं कोई भी एक सॉन्ग को ले लेता हूँ आपको बताने के लिए। तो गाइस यहाँ पर जो हमारा सॉन्ग है वो दोस्तों आ चुका है। इस वीडियो का सॉन्ग तो नहीं है, दूसरा है, लेकिन दोस्तों यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ इस वीडियो में सॉन्ग है। उसके बाद दोस्तों अगर किसी भी वीडियो का जो वॉइस है उसे म्यूट करना है तो सिंपली दोस्तों यहाँ पर आपको टैप करना है और इस तरीके से मिक्सर में जाके उसके दोस्तों इस तरीके से कम कर देना है। तो दोस्तों जो भी आपके वीडियो का वॉइस होगा वो दोस्तों म्यूट हो जाएगा। अब दोस्तों नेक्स्ट स्टेप में करना है क्या, इसके अंदर दोस्तों हमें इफेक्ट लगाना है। इफेक्ट लगाने के लिए लेयर पे जाना है और दोस्तों मीडिया में जाना है। मीडिया में जाने के यहाँ पर दोस्तों जो भी इफेक्ट मैं यूज कर रहा हूँ इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ जाकर आप सिंपली डाउनलोड कर लेना। तो गाइस सबसे पहले हम इसका इफेक्ट लगा लेते हैं। तो गाइस ये जो है इस तरीके से आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर हमें स्पीड स्क्रीन पे जाना है और जाने के बाद दोस्तों इसको भी फुल स्क्रीन कर लेना है। तो गाइस ये जो है कुछ इस तरीके का आ जाएगा। अब दोस्तों हमें थोड़ा नीचे जाना है। नीचे जाने के बाद आपको ब्लेंडिंग का ऑप्शन दिखाई देगा। सिंपली यहाँ पर टैप करना है और इसको स्क्रीन पे कर लेना है। स्क्रीन पे करने के बाद ये कुछ इस तरीके का हो जाएगा और गाइस हमारा जो वीडियो है वो कुछ इस तरीके का आने लगेगा, यानी दोस्तों फुल वाला इफेक्ट है। अब दोस्तों नेक्स्ट स्टेप में करना क्या है, फिर से दोस्तों आपको लेयर पे क्लिक करना है और मीडिया में जाना है। मीडिया में जाने के बाद दोस्तों यहाँ से एक और इफेक्ट ऐड कर लेना है। उसकी इसका भी दोस्तों लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में बॉक्स में मिल जाएगा। तो गाइस इसको जो है इस तरीके से मैं ले लेता हूँ और इसको भी गाइस इस तरीके से जो है फुल स्क्रीन में कर लेना है। उसके बाद दोस्तों इसका भी सेम पोजीशन है, आपको जाना है ब्लेंडिंग में। ब्लेंडिंग में जाने के बाद इसको भी स्क्रीन कर लेना है। तो गाइस ये जो है कुछ इस तरीके का हो जाएगा। अब दोस्तों हमारा जो वीडियो है दोस्तों रेडी हो चुका है। अब आपको सिंपली करना क्या है, यहाँ से आपको यहाँ से आपको अपने वीडियो को जो है इस तरीके से यहाँ पर क्लिक करके और अपने वीडियो को सेव कर देना है।
अब दोस्तों नेक्स्ट
स्टेप में करना क्या है, सिंपली दोस्तों आपने जिस भी वीडियो को सेव किया है उसे ही दोस्तों रिटर्न यानी कि दोबारा आपको ले लेना है। तो गाइस मीडिया वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों Kinemaster वाले एप्लीकेशन में जाना है और दोस्तों यहाँ से जो है उस वीडियो को मैं ले लेता हूँ। तो गाइस यहाँ पर ये वीडियो जो है आ चुका है। अब दोस्तों सिंपली आपको करना है क्या, यहाँ पर दोस्तों जो वीडियो है उसमें दोस्तों इफेक्ट यूज करना है। तो इफेक्ट के लिए सिंपली आपको यहाँ पर टैप करना है और यहाँ पर अपने वीडियो पे टैप करना है। उसके बाद यहाँ से आपको कैंची का ऑप्शन में जाना है और यहाँ से आपको स्प्लिट का ऑप्शन दिखाई देगा, सिंपली यहाँ से कट लगा लेना है। तो गाइस ये जो है कुछ इस तरीके का हो जाएगा। अब दोस्तों इसके अंदर इफेक्ट यूज करने के लिए सिंपली आपको यहाँ पर टैप करना है और दोस्तों यहाँ से आपको क्लिप ग्राफिक में चले जाना है और दोस्तों यहाँ से आपको कोई भी इफेक्ट लगा लेना है। तो गाइस यहाँ से मैं कोई भी एक इफेक्ट लगा कर दिखा देता हूँ। तो गाइस ये वाला जो इफेक्ट है इसे ही मैंने लगा दिया। अब दोस्तों हमारा वीडियो कुछ इस तरीके का हो जाएगा। तो गाइस इस तरीके का इफेक्ट जो है मैंने यूज, तो दोस्तों यहाँ पर हमारे वीडियो में जो है इफेक्ट एक इफेक्ट का यूज कर लिया।
किया।
अब दोस्तों नेक्स्ट स्टेप में क्या करना है, अगर दोस्तों और कहीं भी इफेक्ट लगाना है तो दोस्तों सिंपली यहाँ पर वीडियो पे क्लिक करना है और दोस्तों कैंची वाले ऑप्शन में जाना है और दोस्तों स्प्लिट कर देना है। स्प्लिट करने के बाद दोस्तों इस वाले पार्ट को भी थोड़ा मोड़ा कट कर लेना है ताकि हमारा इफेक्ट जो है इतने ही वीडियो में लगे। तो गाइस उसके लिए फिर से आपको कटिंग वाले ऑप्शन में जाना है और दोस्तों फिर से उसी वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो गाइस ये जो इस तरीके से हो जाएगा। अब दोस्तों वीडियो पर सिंपली आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद दोस्तों सेम आपको क्लिप ग्राफिक में जाना है और दोस्तों यहाँ से आपको कोई भी इफेक्ट को यूज कर लेना है। तो गाइस यहाँ से जो है मैंने एक इफेक्ट को यूज किया। इस तरीके से आपको जो भी इफेक्ट यूज अच्छा लगता है आप इस तरीके से यूज कर सकते हैं। तो गाइस ये जो है इस तरीके का इफेक्ट आ चुका है। तो गाइस इस तरीके से आपको जितना भी इफेक्ट लगाना है इसे आप लगा सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपके kinemaster में उतने सारे इफेक्ट नहीं मिलते हैं तो गाइस सिंपली आपको करना है क्या है, वीडियो पे क्लिक करना है और दोस्तों यहाँ पर नीचे जाना है और ग्राफिक क्लिप ग्राफिक पे दोस्तों क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको इफेक्ट अगर नहीं दिखाई देगा ये सब इफेक्ट तो गाइस सिंपली आपको असेट पे क्लिक करना है। असेट पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको बहुत सारे एनिमेशन मिल जाएंगे। यहाँ पर एनिमेशन पे आपको क्लिक कर देना है। दोस्तों आप जैसे ही एनिमेशन पे क्लिक करेंगे आपके सामने बहुत सारे इफेक्ट मिल जाएंगे। तो गाइस उसके लिए सिंपली आपको यहाँ पर टैप करना है और इस तरीके से दोस्तों यहाँ पर डाउनलोड का ऑप्शन आ जाएगा, सिंपली आपको डाउनलोड कर लेना है। तो गाइस आपके भी मोबाइल में जो है इफेक्ट आ जाएगा। हमारा जो वीडियो है दोस्तों पूरी तरीके से रेडी हो चुका है। अब दोस्तों इसमें जो एक इफेक्ट और यूज करना है उसको भी दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ। उसके लिए सिंपली आपको लेयर पर क्लिक करना है और मीडिया में जाना है। मीडिया में जाएंगे दोस्तों यहाँ से एक और इफेक्ट का यूज करना है। तो गाइस यहाँ, यहाँ से जो है इस वाले इफेक्ट को मैं ले लेता हूँ और गाइस इसको जो है सेम स्प्लिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके और सेम दोस्तों फुल स्क्रीन कर लेना है। तो गाइस यहाँ पर स्प्लिट वाले स्क्रीन पर तो गाइस ये जो है कुछ इस तरीके से आ जाएगा। अब दोस्तों सेम पोजीशन है, सेम आपको वही करना है, ब्लेंडिंग। सिंपली दोस्तों ब्लेंडिंग वाले ऑप्शन पे जाना है और स्क्रीन कर देना है। तो गाइस ये जो हमारा वीडियो है अब दोस्तों पूरी तरीके से रेडी हो चुका है। तो गाइस मैं आपको चलाकर दिखा देता हूँ। तो गाइस इस तरीके का जो वीडियो हमारा रेडी हो चुका है।
करने
करने के लिए सिंपली आपको यहाँ पर टैप करना है और यहाँ से आपको 720 लेके सेव बस वीडियो पे क्लिक कर दोगे तो आपका वीडियो है वो दोस्तों सेव हो जाएगा। तो गाइस इसी तरीके से आपको सेम टू सेम एडिट कर लेना है।
तो दोस्तों आशा करता हूं कि आज के वीडियो देखने के बाद आपको समझ में आ गया होगा कि इस तरीके की रील्स वीडियो अपने मोबाइल से किस तरीके से एडिट किया जाता है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना ही। चलते और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।